नमस्कार दोस्तों स्वागत है अब सभी का मेरी चैनल पे किचन खुराना विद लव शोग आज मैं बनाने जा रही हूं आमला की एक और रेस्पी जिसका नाम है आमला गटागट तो आमला जो है वो हमारी हेल्थ के लिए काफी बेनिफिशल होता है आमले में विटामिन सी हो thi park और हमारी बॉस्ट करता है तो चलिए start करते हैं मेरे पास है आदा किलो आमला इसको दो करके लिया है मैंने और सबसे पहले हम इसको more करेंगे तो मैंने आमले को कुकर में डाल दिया है इसमें याड़ करेंगे पानी और कुकर का ढखकन बंद करके हम इसको दो विषल तक क करेंगे तो जैसे दोविसल हो जाएंगी उसके बाद स्टीम निकलने के बाद हम कुकर को चक करके देखते हैं तो आमले हमारे अच्छा से पक चुके हैं काफी ज्यादा टेंडर हो चुका है आमला हमारा और इसकी कलियां भी खेल चुकी हैं तो इसका पानी ड्रेंड कर लेते हैं इसकी गुठलियां जो है अलग हो रही है तो सारी गुठलियों को हम निकाल लेंगे और इसकी कलियां किला के हम ले लेंगे तो यह दिखे मैंने सारी कलियां किला ली है इसकी अब हम इसका पेस्ट त्यार करेंगे आप चाहे तो इसको मिक्सर जार में चला के भी इसका फा इसका काम बन जाएगा तो मैश होने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा काफी अच्छा स्मूद पेस्ट बन चुका है इसका तो चलिए इसको एक पैन में ट्रांसफर कर लेते हैं और इसको हम और कुक करेंगे अच्छे से चला देंगे जैसे जैसी ये कुक होता जाएगा इसकी जो है क्वानिटिटी थोड़ी रिडियूस होती जाएगी ये दीखे ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है चलाते हुए कंटिनिउसली कुक करेंगे इसको और इसके बाद इसमें आड़ करेंगे मिठास के लिए गुड गुड को मैंने बारीक टुकडे करके लिए लिए है डेड़ कप गुड जो है यहाँ पर मैं आड़ कर रही है आप अपने हिसाब से मिठास कम जादा कर सकते हैं आच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको कुक करेंगे ये देखें काफी अच्छा सा कलार आ गया इस वक्त कंटीनियूसले इसको चलाते रहेंगे आमला हमारा काफी अच्छा से कुक हो रहा है तो अभी कुछ मसाले डालते हैं सबसे पहले जाएगा भूने हुए जीरेगा पाउडर उसके बाद इसमें आड़ करेंगे काला नमक और अभी जाएगा काली मिर्ची का पाउडर और इन सबी मिसालों को अच्छे से हमने मिक्स कर देना है आप चाहें तो इसमें आमचूर हिंग पाउडर का भी इस्तिमाल कर सकते हैं तो अभी जो है आमला काफी अच्छे से कुख हो चुका है तो इसको अब हम निकाल लेंगे गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे मैंने एक प्लेट ले ली है और इसमें हम डस्ट करेंगे पाउडर शुगर और उसके बाद हम अपना आमला इसमें ट्रांसपर कर देंगे यह काफी थिक है इस वक्त तो इसको चीननी में अच्छे से कोट कर लेंगे ताकि मिठास अच्छे से इसमें मिक्स अप हो जाए यह देखे अभी हम इसके गोल-गोल गटा-गट बनाएंगे तो इसको चीननी से ही कोट करते हुए घुमाते हुए हमने इसके छोटे-छोटे कैंडी टाइप गोले बनाएंगे बच्चों को ऐसी चीजे बड़ी पसंद आती है यह डाजेशन के लिए काफी अच्छा होता है आप खाने के बाद इसको ले सकते हैं तो ऐसे ही हमने चीनी में इसको कोट करते हुए इसके सारे गटा-गट बनाके तयार कर लेने हैं यह देखे अच्छे से चीनी में कोट करते जाना है साथ साथ हमने आप ऐसे हथेली पर थोड़ी सी चीनी डस्ट करके हाथ पर भी इसको इसको इसी बना सकते हैं हमारे गटा-गट बन के तयार है जो चीनी इसमे थी इसको अच्छे से हमने हिलाके इसके अंदर मिक्स कर लेना है तो इससे अच्छी सी शेप आ जाएगी तो यह हमारे आमला के जो हैं गटा-गट बन के तयार हो चुके हैं तो दोस्तों आपको यह मेरी रेस्पी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएगा थेंक यूँ